तुम्हाने लिए और एक इंपोर्टेंट ज्यादा इंपोर्टेंट बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट एक वीडियो लेके आ गया तुमको बोला था ना जो एक्सपेटेट काट ओप रहेगा इस साल 2K24 नीट का अल इंडिया कोटा काट ओप वो तुमको बता दूंगा वी पुड़ा काट ओप ठीक है ओ भी बता हूंगा विछले फाइब यार्स का और उसके हिसाब से और कोस्टेंट प्विपार था ना निट का ओ उसका डिफिकाल्टी लेवेल उसके हिसाब से मैं एनलाइज करके लेखे आया तो मेरे साथ बने रहो वीडियो में देखो मेरा ए रीकर का 1010 नुटले मैं एनलाइज कर एऍफिक का चार निट का अलाइज कर भी इनलाइज कर रेजिवींटा से तू हिस योगण GENERAL का CUTOH था 595, OBC का CUTOH 595, EWS का CUTOH 595, ST का CUTOH 473, ST का CUTOH 452 2K22 जेनरल के काटव था 596, OBC 596, EWS 595, SC 454, ST 423 2K23 का काटव था जेनरल के लिए 610, OBC 610, EWS 607, SC 480, ST 445 इसके हिसाब से और तुमारा जो पेपर है उसके हिसाब से मैं एस्पेक्ट कर लिया और इंडिया कोटा काटव क्या रहने वाला है, ठीक है, वो जो 15 पार्सन होता है ना, वो सारा का सारा मैं समझा दूंगा बाद में तुमारा काउंसलिंग पॉसर्स किया होता है, स्टेप बाई स्टेप साभी बाता दूंगा, ठीक है, तो आज देखो, 2K24 का मेरा एस्पेक्टेट काटव और इंडिया कोटा के लिए क्या रहने बाला है, तो देखो, जिनरल के लिए मैं एक्सपेट किया, 615 से ल लेकर के 490 और स्टी 450 से लेकर के 455, तो यह है तुमारे एक्सपेक्टेट काटव और इंडिया 15% कोटा, ठीक, तो देखो, यह चैनल तुम्हारे लिए ही मनाए गया है, तुम्हारा काउंसलिंग पॉसर्स क्या होता है, तुम्हारा स्टेप बाई स्टेप सारा का सारा जान पाऊगे इस चलम से, कोई भी पैसे बरबात करने का जरूरती नहीं है, ठीक है, सब कुछ समझा दूंगा, तुम पूछ सकते हैं तुम्हारा डाउट, एक कॉमेंट बॉक्स पे कॉमेंट करके, और मुझसे मैसेज करके, इंस्टागाम पे मैसेज कर सकते हो, फेस्बूक प ठीक है, तो चलम फिर मिलेंगे नेक्स वीडियो पे, थैक्स